खरगोन जिले के बढ़वा में मुख्य मंत्री निकाह योजना के तहट नीशुलक निकाह सम्मेलन रविवार दोपहर में संपन हुआ यह निकाह सम्मेलन गरीब नवाज कमेटी और बी-एमबी ग्रुप के सानिध्य में आयोजित किया गया जिसमें इस्थानिय पुलिस समाज जनो सहित अन्य दू दराज के मुस्लिम समाज सदस्य अपने बेटा बेटियों के निकाह करने के लिए शरीक हुए इस अउसर पर शेत्री विधायक सचिन बिरला सहित सेकडो कॉंग्रेस कार्य करताओं ने 51 जोडों को आशिरवात देकर उनके उजवल भविश्य की कामना की गरीब नवाज कमेटी और बी एमबी ग्रूप सदस्यो द्वारा करवाये जाने वाला यह निकाह समेलन का यह तीसरा वर्षत था जो मुख्य मंत्री निकाह योजना के तहद किया गया निकाह के पूरवर रईवार सुबह 10 बजे शहर की जामा मस्जिद से 51 दुलों की बारात एक साथ नगर में निकाली गई जो विभिन मार्गों से होकर कारक्रम इस्थल पहुँची आपको बता देए कि रईवार दोपर 12 बजे शहर काजी रेहान रचा कदीमी मस्जिद के पेश इमाम हाजिप गुलाम नभी मौलाना शहरुक सहब मौलाना अजमल खान मौलाना आबिर हुसेन सहब ने दुलों को कलमा पढ़ाकर निकाह कबूल करवाया जिसके बाद कमेटी सदस्चो द्वारा मंचा सिन अतितियों का स्वागत समान किया गया इस अउसर पर मुक्य अतिती के रूब में विधायक सचिन बिरला, पूर्व सांसत ताराचन पटेल, पूर्व नगरपाली का अध्यक्ष बाबुलाल जेन, राना राजेंद्र सिहर रहे इस निकाह सम्मेलन के मौके पर इस्थानिय एवं अन्य शेत्र के लोगों द्वारा बेटे बेटियों को उपहार स्वरूप नगत राशी एवं अन्य घरवली सामगरी भेट की वही विधायक बिरला ने निकाह के पशाद दूलों को निकाह प्रमान पत्र भेट किये इस अवसर पर विधायक सचिन बिरला ने बताया कि विगत 15 सालों में शिवराज सरकान ने निकाह योजना के तहद मात्र 21,000 रुपे की राशी प्रदान की थी किन्तु कमलनास सरकान ने अपनी बेटियों को 48,000 रुपे की राशी सीधे उनके बेंक खातों में डाली है वही तीन हजार की राशी कमेटी को दी है कारेक्रम का संचालन गुरूप सदस्य शहजात खान ने किया आभार बी एमबी एवं गरीब नवास कमेटी के तमाम सज़स्यों ने माना बढ़वा से रफिक मुंडा की रिपोर्ट अब पूच कहां से आया है कसरावाद क्या नाम है बोहीन खारीक्रम सम्मेलन में क्या लगा कोई कमी भी सी गरीब नवास कमेटी के पजादी कारी प्रशेशन से अवन जोडों के सामुई जवा सम्मेलन वाई स्वारी हरिस्टिंग की बड़ोरे साब जिला जर्पा दो बात देख जी जोनों वर्गे के लोग हिंदों अपका नाम क्या है जी कहा सा है देपाइलपूर से सम्मेलन केसा क्या हुआ कैसा लगा तुम्हें यहां का कारीकरम में कोई वेस्टा में गलवड़ी तो नहीं रही आप लोगों कोई तकलीफ तो नहीं ठीक है आगे रहे के दुआ करना कि बड़एक है था दुआ थाटक्रम में। हेलो फ्रेंट्स आप देख रहे हमारा चैनल स्व 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूलें